और अब आप देखिए हमारी खास रिपोर्ट दो हज़ार बाईस का दंगापुर। पिछले कुछ दिनों से हम और आप देख रहे हैं कि कोई है जो देश का माहौल खराब करने की कोशिश लगातार कर रहा है। कोई है जो हिंदुस्तान की शांतिपूर्ण फिजा में नफरत का जहर घोलने की कोशिश कर रहा है। देश के शहरों में एक ऐसा स्लीपर सेल है जो मौका और माहौल देखकर एक्टिव हो जाता है। उसके बाद फिर वही होता है जो रामनवमी के दिन दर्जन भर शहरों में हुआ। लेकिन सवाल यह है कि अलग अलग राज्यों में, अलग अलग शहरों में दंगा ब्रिगेड की एंट्री क्यों और कैसे हो जाती है? दंगा करवाने वाले, माहौल खराब करने वाले स्लीपर सेल कहां छिपे रहते हैं? स्लीपर सेल का रिमोट कंट्रोल आखिर किसके हाथ में है? इसके हैंडलर देश में हैं या विदेश में हैं? अगले एक घंटे में हम इसी की सबसे बड़ी पड़ताल करेंगे बिना ब्रेक के लगातार। आप ये रिपोर्ट देखिए।
रामनवमी के मौके पर khargone में दंगे की आग किसने फैलाई? कौन है वो दंगा बाबू? khargone एक डेंजर गेम, आज होगा इस पर एक बड़ा खुलासा।
जिन्होंने हिम्मतनगर के हिम्मत और हौसले को तोड़ने की कोशिश की, जिन्होंने अपनी हिंसा से हिम्मतनगर को हिलाया और जलाया, आज हिम्मतनगर ए हेट स्टोरी में उनकी तलाश होगी। खंबात के शांति और भाईचारे को घात किसने लगाया? नफरत के पत्थर क्यों फेंके गए? खंबात से वायोलेंस अनलिमिटेड में आज ग्राउंड जीरो से इसका सच सामने आएगा।
राजस्थान के करौली में दंगा ब्रिगेड की एंट्री कैसे हुई? सालों से साथ रहने वालों में धर्म युद्ध क्यों छिड़ा? करौली के मास्टरमाइंड को आखिर कौन बचा रहा है? आज करौली the battle ground में इसी की इन्वेस्टिगेशन करूंगा।
हावड़ा में हिंसा का नफरती खेल किसने शुरू किया? रामनवमी के पर्व पर इस ऐतिहासिक शहर का माहौल किसने खराब करने की कोशिश की? मैं इसी का पड़ताल करूंगा।
गुजरात के द्वारका को दंगों का दर्द देने वाला कौन है? गैंग्स ऑफ गुंडे में आज द्वारका में दंगों करने वालों का चेहरा बेनकाब होगा।
रामनवमी के दिन बांकुरा की शहर में ये नफरत का आग कौन लगाने की कोशिश किया? The burning city में हम इसी की खोज करेंगे।
झारखंड के लोहरदगा में दंगा करने वाला स्लीपर सेल कैसे तैयार हुआ? Lohardaga the rising of sleeper cell में हम इसी की पड़ताल करेंगे।
बंगाल में बीरभूम को खूनी भूमि बनाने की कोशिश किसने किया? हम इसकी भी खोज करेंगे।
देश में हिजाब विवाद को किसने भड़काया, किसने उसे हवा दी? हिजाब और कवर्ड कॉन्स्पिरेसी में आज उसी साजिश का पर्दाफाश होने जा रहा है।
दो हज़ार बाईस में देश के कई राज्यों को, कई शहरों को दंगापुर किसने बनाने की कोशिश की? हिंदुस्तान की हवा में नफरत का जहर घोलने का दुस्साहस किसने किया? आज उसकी पूरी कहानी खुलने जा रही है। जो कोई नहीं दिखाएगा, आज वो सच सामने आएगा। नफरत की कंप्लीट पिक्चर दो हज़ार बाईस का दंगापुर। दस अप्रैल दो हज़ार बाईस, रामनवमी का दिन, खरगोन, मध्य प्रदेश। रामनवमी के जुलूस निकल रहे थे, हर तरफ जय श्री राम के नारे गूंज रहे थे। किसी को भनक तक नहीं थी कि जय श्री राम के नारों के बीच अगले ही कुछ पलों में यहां हिंसा का वो तांडव शुरू होने वाला है जो कई जिंदगियों और घरों को तबाह कर देगा। जैसे ही रामनवमी का जुलूस संजय नगर इलाके के तालाब चौक के पास पहुंचा, जुलूस पर अचानक पत्थर बरसने लगे। किसी को कुछ समझ नहीं आया कि हुआ क्या।
अरे एक सेकंड, उनको उनको बताना पड़ेगा ना कौन क्या कर।
पत्थरों की बारिश के बाद लोग दहशत में इधर उधर भागने लगे और बस यहीं से खरगोन में हिंसा, हंगामा, बवाल और उपद्रव का खेल शुरू हो गया।
पत्थरबाजी से शुरू हुई हिंसा ने देखते ही देखते दंगों की शक्ल अख्तियार कर ली। शहर के कई इलाकों, गौशाला चौक, भाटवाड़ी समेत तमाम जगह पत्थरबाजी के साथ आगजनी, लूटपाट होने लगी और खुलेआम तलवारें लहराई जाने लगी। देखते ही देखते रामनवमी के दिन khargone के कई शहर दंगों की लपटों में जल उठे। कई घरों को आग के हवाले कर दिया गया, कई दुकानों को हिंसा की लपटों में खाक कर दिया गया। किसी का सब कुछ बवाल की आग में झुलस गया। Times Now Navbharat ने आपको हिंसा के कई सनसनीखेज वीडियो दिखाए जिसमें उस दिन का पूरा मंजर कैद था। कई नकाबपोश पत्थर बरसा रहे थे, कहीं बाइक स्कूटी को आग के हवाले कर रहे थे और कहीं खुलेआम सड़कों पर तलवार बंदूक लेकर घूम रहे थे। हर तरफ जैसे त्राहिमाम मचा था। khargone में हुए दंगों ने कई लोगों का सब कुछ छीन लिया। उनके सपनों का आशियाना आग की लपटों में उजड़ गया, बस पीछे छोड़ गया तो राख और मलबे के ढेर। हमारे संवाददाता गोविंद गुर्जर ने हिंसा की चपेट में आए इलाकों का ग्राउंड जीरो पर जाकर जायजा लिया।
इस घर को और देख लीजिए आप, यहां जो भी घर में है, ए सी, फ्रीज, कूलर, गाड़ी, अलमारियां, गोदरेज अलमारी, कूलर दो दो तीन तीन, ए सी, फ्रीज, सब कुछ, पंखे और पूरा देखिए चादर काली पड़ी हुई है। एक एक चीज ये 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 ऐसा नहीं लग रहा कि ये कोई घर है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी कबाड़ की दुकान में घुस आया हूं। बर्तनों तक को नहीं छोड़ा गया। किस कदर आग बरपाई गई, पेट्रोल डालकर आग लगाई गई या कोई और जो चीजें थी उनके माध्यम से आग लगाई गई। काफी हैरत अंगेज ये तस्वीरें हैं।
ऐसा कोई एक घर नहीं था जिसने दंगों का जख्म ना झेला हो, बल्कि इस इलाके में तो जगह जगह उस दिन की हिंसा के निशान बिखरे हुए थे।
इन दुकानों घरों को यहाँ लाइन से जो लगे हुए हैं, यह घर बिका हुए लिखा हुआ है आगे, इन तमाम घरों को आग लगा दी गई, दुकानों को आग लगा दी गई। एक दुकान और मैं आपको दिखा दूं कि जो दंगाई थे उन्होंने किस कदर कहर बरपाया है, ये तस्वीरें उसकी गवाही देंगी। आप अंदर आके देखिए। सबसे पहले कैमरामैन से कहूंगा आप पहले चले जाइए। ये देखिए कि जो दुकान थी किराने की, इन पीपों में किसी में गेहूं होगा, किसी में चावल होंगे, किसी में शक्कर होगी, किसी में दाल होगी, लेकिन सब कुछ जलकर खाक हो चुका है।
तो ये उपद्रवी लोग थे सामने के ही, सामने से पत्थर बरसा है।
हाँ, हाँ, अच्छा,
मैं ताला लगाकर घर चला गया। उसके बाद में और घर जाके खाना खाया। खाना खाने के बाद में कुछ व्यक्तियों ने बताया कि तेरी दुकान और चक्की जल रही है।
कितना नुकसान हो गया आपका?
करीब करीब नब्बे पंचानवे हजार।
भीड़ की शक्ल में आए भेड़ियों का कोई जात धर्म नहीं होता, वो नफरत की आग में बस सब कुछ जलाना जानते हैं। खरगोन हिंसा में अगर हिंदुओं के मकान दुकान जले तो मुस्लिमों के ठिकाने भी चपेट में आए।
ठीक सामने देखिए माँ किराना, वो दुकान एक मुस्लिम की दुकान है, उस दुकान को भी आग लगाई गई है। अब ये दंगाई कौन है, क्या है, क्योंकि दंगाइयों की कोई ज़ात और मजहब तो होता नहीं है। आप देखिए ये जो दुकान है माँ किराना, उसको भी पूरी तरह से जलाकर खाक कर दिया गया है। ये देखिए आप, यहाँ ये दुक, दुकान है जहाँ कुछ उर्दू की किताबें भी पड़ी हुई हैं। आप देखिए ये मुस्लिम की किताब है, मुस्लिम की दुकान है जो जलाई गई है। तो ये भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
जैसे जैसे हमारे संवाददाता गोविंद गुर्जर इलाके में आगे बढ़ते गए, वैसे वैसे उन्हें दंगों के निशान जहां तहां बिखरे मिले। किसी की बाइक जली थी तो किसी का ऑटो, सब बस अपने अपने सामान की राख बटोर रहे थे।
नगर के उस इलाके में मौजूद हैं जहां लगातार तमाम दर्जनों घरों में, दुकानों में आग लगाई गई। एक मकान ये है, देखिए आप, ऑटो पूरी तरह से खाक में तब्दील हो चुका है। आप आपका ये ऑटो है क्या?
हाँ, ये मेरा ही ऑटो है, ये मकान भी मेरा ही है।
और घर भी आपका है? अच्छा, तो, तो किसने लगाई आग, कुछ पता चला?
मेरा नाम अमित भंडोले है। ये मुसलमानों ने लगाई और कौन लगा सकता है इसके अलावा।
है। अच्छा,
रामनवमी के दिन खरगोन के गौशाला मार्ग पर भी पथराव हुआ। इसमें गौशाला के इंचार्ज को भी चोटें आईं। हमारे संवाददाता ने उनसे बातचीत की और उस दिन की आप बीती सुनी।
पत्थर एकदम से फेंकने लगे सब ऊपर, उसकी वजह से लगी।
हाँ,
भाई बीच बचाव करने गया था और उनके रोकने गया तो रुके नहीं, और एक करीब सौ से सौ से डेढ़ सौ करीब थे।
हम्म, यहाँ देख के बोलिए। हाँ, अच्छा, सौ से डेढ़ सौ लोग।
तो वो एक बिल्डिंग से इन्हें पत्थर फेंके जाए।
हम्म, हाँ हाँ हाँ,
फिर उसके बाद में इधर से रोका, इसके बाद फिर पीछे गया, पीछे जाकर देखा तो पीछे तो संख्या नहीं गिन सकता कितनी।
हम्म हम्म, अच्छा,
जैसे जैसे हिंसा की लपटें धीमी पड़ रही हैं, वैसे वैसे दर्द की कई कहानियां सामने आ रही हैं।
बहुत सारे लोग थे, अपन तो दरवाजा लगाया था।
हाँ
मैंने क्या मेरी छोरी के घर में घुस जाएंगे, कौन है कौन है।
हाँ
जो मैं दरवाजा खोला उसे उन्होंने तलवार मारी, तलवार मारी, मैंने ऐसी पकड़ी पकड़ी तो ये उंगलियां सब हाथ में लगी।
हाँ, हम्म, तो हाथ में हाथ में लगा।
दूसरी मारी तो ये सब जबाड़ा फूट गया, अलग अलग हो गया, टाके लगे।
अच्छा, हाँ।
हम भी गए तो वहाँ पे जाके सब जगह ढूंढा, एक जगह एक जगह वो उधर जा रहे थे भीड़ में, तो पुलिस वाले ने बोला कि उधर क्या मारने जा रहा है, वो तो डंडा मारा। तो मैंने कि सर मैं मेरी वो छोटे भाई की पत्नी है ना, वो अभी दिख नहीं रही, लापता है सब जगह। सब जगह ढूंढते ढूंढते परेशान है मैं। रात को बारह बजे तक मैंने ढूंढा है।
दंगाइयों की भीड़ ने सोलह साल के शिवम को भी नहीं बख्शा। शिवम भी हिंसा में घायल हो गया और अब कई दिन से जिंदगी मौत के बीच अस्पताल में झूल रहा है।
उन लोगों ने हमला किया है, उन लोगों ने हमारे ऊपर वो किया है, जिनके साथ मतलब कि मतलब आना जाना, बातचीत करना, मजाक मस्ती करना, उनसे बातचीत करना कि यार भैया क्या हाल चाल है, वो भी पूछते थे वो लोग, बेटा क्या है, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, अपने हाल चाल लेना। उसके बाद उन लोगों के द्वारा ऐसा कार्य किया कि मतलब सोच सकते कैसी मानसिकता होगी उन लोगों की।
khargone में जो कुछ हुआ उससे पूरा हिंदुस्तान दंग है, सरकार हैरत में है।
कुछ लोग षड्यंत्र कर रहे हैं, प्रदेश की शांति भंग हो जाए, प्रदेश में लड़ाई झगड़े हो जाए, प्रदेश में दंगे हो जाए, प्रदेश को दंगे की आग में झोंक दो। जो दुष्ट हैं, जो बदमाश हैं, जो गुंडे हैं, जो गरीब का खून पी, पीते हैं, जो गरीब का खून चूसते हैं, तो ये वो सोच लें कि वो नहीं बचेंगे।
khargone में अब भी तनाव का माहौल बना हुआ है। कुछ जगहों पर कर्फ्यू लगा हुआ है। हालांकि जरूरी सामान खरीदने की छूट दी जा रही है, लेकिन सवाल ये कि आखिर कब तक शहर नफरत के दंगों की आग में यूं ही जलते रहेंगे। रात के अंधेरे में नफरत की एंट्री हुई तो गुजरात के हिम्मतनगर की शांति और भाईचारा भंग हो गया। पेट्रोल बम चले, पत्थर फेंके गए, तलवारबाजी हुई, देखते ही देखते फिजा में जहर घुल गया। ये बवाल और बलवा रामनवमी के दिन हुआ। शोभा यात्रा निकली तो उस पर हमला हुआ। शहर में नफरत की आग इस तरह भड़क गई कि रात में भी शांत नहीं हुई। रात में एक समुदाय के लोगों को निशाना बनाया गया। सवाल यह है कि हिम्मतनगर की हवा को खराब करने वाले कौन थे? यही जानने के लिए Times Now नवभारत के रिपोर्टर अमित राजपूत हिम्मतनगर के दंगा ग्राउंड पर पहुंचे।
रामनवमी की हिंसा के बाद हिम्मतनगर में जहां जहां पर हिंसा हुई थी उस जगह पे टाइम्स नेटवर्क की टीम जो है वो ग्राउंड जीरो पर पहुंच रही है। और Times Now Navbharat जिस जगह पर पहुंचा है, इस जगह का नाम है बंजारावास, यानी कि बंजाराओं का मोहल्ला। जिस तरह से यहाँ पर भी जो हिंसा हुई थी उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर पत्थर के अभी भी निशान जो है मौजूद हैं। जब पथराव होने लगा आप देख सकते हैं यहाँ पे चंपले मौजूद हैं। रैपिड एक्शन फोर्स के जवान आपको सामने दिखेंगे और यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि सामने की तरफ से यहाँ पर लगातार पत्थर मारे गए।
इलाके में अब भी दहशत है, लोग खौफ में हैं। तमाम तो ऐसे हैं जो दंगों से बचने के लिए घर बार छोड़कर पलायन कर चुके हैं।
हर जगह पे रैपिड एक्शन फोर्स और लोकल फोर्स जो है वो तैनात की गई है। आ, कुछ जो गलियां हैं आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी रैपिड एक्शन फोर्स के जवान जो हैं वो यहाँ पर भी मौजूद हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पर जो परिवार रह रहे हैं वो काफ़ी दुविधा में है। आप देख सकते हैं ये वो परिवार है जो इस पूरे जब यहाँ पर घटना घटने लगी तब पूरा यहाँ पे जो लोग रहते हैं, बंजारा वास जिसे कहा जाता है, ये वो सारे लोग हैं, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं।
जिस बंजारा मोहल्ला में रात के अंधेरे में ये सब हुआ, वहां हमारे संवाददाता ने जब पड़ताल की तो पता चला कि बलवा करने का प्लान पहले से ही रेडी था, बस उस वक्त उसे अंजाम दिया गया।
क्या हो गया था अचानक यहाँ पर, किस तरह से
अचानक हमला हुआ था सर, वो सामने से पत्थर आए, वो बम आए पड़े इधर, अचानक से आए। हम तो सो रहे थे सब, तो फाटा ने पत्थर इटाड़े सब नाक रही थी। हम सो रहे थे, बच्चे को फिर लेके सब भागे इधर से। वो पेट्रोल बम शीशे में भर भर के बम फेंके थे सबने।
मस्जिद में इन लोगों ने पहले से प्लानिंग कर दी थी, बराबर। फिर बम जो थे, बम को कंप्लीट जो दुकानें थी, दुकानें प्लानिंग करके वहाँ सब रखे हुए थे। फिर एक एक आदमी ने यहाँ से बोलते बोलते, गालियाँ बोलते बोलते कि तुम बंजारा बाहर निकलो, बाहर निकलो, इस तरह से ये बोला। फिर जैसे ही बोलते बोलते ऐसे हुआ कि फिर सामने से पत्थर मारा, फिर चालू कर दिया। जैसे में लगभग पाँच सौ हजार दो हजार की तादाद में टोली बाहर निकली। जैसे ही अचानक से हमला कर दिया, फिर मारते मारते फिर पत्थर से ऐसे ही घरों के ऊपर बम फेंकने चालू कर दिया।
सबके हाथ में हथियार, कोई से धारिया तवाड़िया, सब हथियार से पत्थरे बत्थरे बाजी करते थे और पूरी प्लानिंग के साथ आए थे कि बारूद लेके मारो बंजारों को, पूरी प्लानिंग के साथ आए थे।
यहां ऐसा उत्पात पहली बार हुआ हो ऐसा नहीं है। हिंसा के शिकार लोगों का कहना है कि इस इलाके में पत्थर और तलवार कांड आए दिन होता रहता है। यही वजह है कि लोग जान बचाने के लिए पलायन करने को मजबूर हैं।
हर बार होता है, होता ही रहता है। लेडीज ऊपर जाके पत्थर मारते हैं और जेंट्स सब तलवारों लेके हमारे हमको मारने के लिए आते हैं।
इन्वेस्टिगेशन के दौरान हमें एक लड़का मिला जिसके सिर पर पत्थरबाजी के निशान मौजूद हैं। ये वो सच है जिसे झुटलाया नहीं जा सकता।
ये जो बच्चा है इसे भी इस पथराव के बीच में यहाँ पर पत्थर लगा, इसका कहना है। क्या हुआ, कैसे लग गया ये पत्थर?
वहाँ से पत्थर आया, पत्थर लग गया मेरे को। हाँ, वहाँ से पत्थर आया, पत्थर मारा, वो पत्थर लग गया।
हिम्मतनगर हिंसा मामले में बारह लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं। जांच पड़ताल और पूछताछ जारी है। आने वाले वक्त में कुछ और लोग सलाखों के पीछे पहुंचेंगे। ऐसा करना बहुत जरूरी है ताकि देश के सांप्रदायिक सौहार्द को कोई इस तरह स्वाहा करने से पहले हजार बार सोचे।
गुजरात का खंबात शहर भी रामनवमी के दिन हुई हिंसा का गवाह बना। खंबात में रामनवमी के दौरान निकाली गई भगवान राम की शोभा यात्रा को उपद्रवियों ने निशाना बनाया। शोभा यात्रा पर पत्थर बरसाए गए, कई जगहों पर आगजनी की गई। हिंसा, बवाल और तांडव चारों तरफ इसी का मंजर दिखा। रामनवमी के दिन पूरा इलाका दंगों की आग में जल उठा। खंबात में हिंसा का जो खेल खेला गया वो सब एक दिन में नहीं हुआ था, बल्कि खंबात में खूनी खेल खेलने की साजिश कई दिनों से रची जा रही थी। पत्थरबाजी के लिए कई दिनों से पत्थर जमा हो रहे थे। रामनवमी के जुलूस से एक दिन पहले ही पास के खेतों से पत्थर जमा किए गए थे। यहां दंगों वाली साजिश की चिंगारी भड़काने का जिम्मा बाहरी लोगों को सौंपा गया था। जुलूस पर पत्थर कहां से फेंकना है, जुलूस को किस दिशा में निशाना बनाना है, ये सब कुछ पहले से तय था। जब खंबात में भड़की दंगों की आग ठंडी पड़ने लगी तो साजिश की राख से पर्दा उठने लगा। हमारे संवाददाता अमित राजपूत उस जगह पहुंचे जहां से खंबात में हिंसा की शुरुआत हुई थी। उन्होंने हिंसा वाले दिन क्या क्या हुआ उसकी एक एक डिटेल खंगाल कर सामने रख दी।
यही वो रोड है जहां पुलिस के जवान दिख रहे हैं, वहां से रात या, यात्रा निकल रही थी और यात्रा निकल के जब आगे बढ़ रही थी तो यहाँ पर बिल्कुल इसके बगल में ही एक, ये देखिए, एक साइकिल की दुकान है। ये लोग इसी मोहल्ले में जो हैं वो रहते हैं और हम इन्हीं से बात करना चाहेंगे। ये बताइए, जब यात्रा पे, शोभा यात्रा पे हमला हुआ, कैसे पता पड़ा आपको, क्या माहौल था यहाँ पे?
माहौल तो ऐसा था कि यहाँ पर सारी भीड़ इकट्ठा हुई थी और यात्रा में सब आगे जा रहे थे और आगे से वो दो दुकान दिख रही होगी आपको सामने पर कॉर्नर के ऊपर, वहाँ पर पत्थर मारा शुरू हुआ। पत्थर गिरते हमने देखे और फिर सीधे हमें भागकर मोहल्ले में आ पहुँचे। चोट लगी थी, एक लड़की थी पुलिस वाली, उसको माथे पर चोट आई थी और दूसरे लोगों को भी कहीं चोट आई थी, लेकिन वो यहाँ पर थी हमारे सामने।
खंबात के शंकरपुरा इलाके में पचास मीटर की दूरी पर श्री राम मंदिर और दरगाह है। जैसे ही शोभा यात्रा दरगाह के पास पहुंची, उस पर पत्थरों से हमला हो गया। इसके बाद जुलूस में शामिल लोगों के बीच भगदड़ मच गई। इसके बाद दंगाइयों ने शहर के छगडोल मैदान और सरदार टावर पर पहुंचकर भी तोड़फोड़ और आगजनी शुरू कर दी। शंकरपुरा इलाके में जो दंगा भड़का उसके लिए पत्थर पहले से ही दरगाह में जमा किए गए थे, क्योंकि साजिश के पीछे इसी दरगाह के कुछ मौलवियों का हाथ सामने आ रहा है। इतना ही नहीं, मौलवियों ने न सिर्फ पत्थरबाजी, हिंसा की साजिश रची, बल्कि इसमें विदेशी फंडिंग के सुराग भी पुलिस को मिले हैं।
ये ऐसी बात है कि देखो ये जो हुआ है वो गलत हुआ है। हम उनका सर हर त्यौहार निकलता है, यहाँ से त्यौहार में सब प्रसंग होता है, कभी भी कुछ गलत काम नहीं हुआ है। ये लोग सामने से ऐसा क्या कर रहे मालूम नहीं, पर जब सब हिंदू का त्यौहार होता है तभी ऐसा प्रॉब्लम होता है। एक दो बार सोए खड़े हो जाते हैं।
हाँ, इसमें कुछ लोग खंबात के निकले हैं, मौलवी खंबात का है।
हाँ, ऐसा सुना है हमने, आज हमने पेपर में या वो पढ़ा नहीं तो उसमें बोला कि खंबात के सब निकले हैं।
हमारे संवाददाता अमित राजपूत शंकरपुरा के उसी श्रीराम मंदिर पहुंचे जहां से रामनवमी के दिन शोभा यात्रा निकाली गई थी। वो ही शोभा यात्रा जिसे दंगाइयों ने निशाना बनाया। मंदिर के पुजारी ने बताया कि आखिर उस दिन क्या हुआ।
ये वही राम जी मंदिर है, यही जगह, यहीं से एक उत्साह का माहौल था, भगवान श्री राम का जन्म था और राम भगवान का मंदिर भी है।
क्या हुआ कि थोड़ा माहौल ऐसा भगदौड़ मच गई थी, तो मैं सोचा इतना सारा भागदौड़ कैसे हो गया, क्योंकि वहाँ से ही यहाँ सब भागदौड़ चल रहे। फिर मैं मुझे पता चला कि भाई वहाँ पथराव हुआ है।
जैसे जैसे दंगों की जांच आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे कई साजिशों की परतें खुल रही हैं। दंगों की जांच में सामने आया है कि शहर को जलाने की साजिश कई दिनों से रची जा रही थी। दरगाह के मौलवी और बाहरी लोग मिलकर खंबात में खून खराबा करना चाहते थे। बाकायदा स्लीपर सेल इसके लिए एक्टिवेट कर दिए गए थे।
ये चीफ प्लानर के तरीके सामने आए हैं। इन्होंने नीड टू नो बेसिस पे जैसे स्लीपर सेल ऑपरेट करते हैं उस तरीके से नीड टू नो बेसिस पे इन्होंने बाकी के पांच लोगों को संपर्क किया। उसमें सभी पांचों को अलग अलग टाइप की ड्यूटी दी और उनको बोला कि बिल्कुल अल्ट्रा सीक्रेटली उनको ऑपरेट करना है और किसी को नीड टू नो बेसिस के सिवाय बताना नहीं है।
खंबात में कई जगहों पर हिंसा, बवाल, उपद्रव के निशान बिखरे पड़े हैं। लोगों से पूछो तो बताते हैं कि उस दिन कैसे सड़कों पर मौत बरस रही थी।
यात्रा निकल गई, हम सब सब खड़े थे, वो लोग बैठे थे, पत्थर चालू कर दिया, शोभा उतरा पंचर की। पुलिस वाले सब पुलिस वाले थे, पुलिस वाले देखा कि भाई हिंदू का कोई वांक नहीं, वो लोग इस काम कराए सब।
रामनवमी की शोभा यात्रा के दिन हिंसा की आग की जो लपटें उठी, उसमें तिरसठ साल के कन्हैया लाल राणा भी चपेट में आ गए। पत्थरबाजी, आगजनी, बवाल में कन्हैया लाल घायल हो गए और उनकी मौत हो गई। आज उनके घर पर मातम पसरा है। पड़ोसी बताते हैं कि उस दिन का मंजर कितना खतरनाक था।
तिरसठ वर्षीय कन्हैया लाल राणा की हत्या कर दी गई। वो किस जगह पे रहते थे, उनके घर पर खंभात के गंधकवाड़ा इलाके में हमारी न्यूज़ टीम जो है वो पहुंची है। बिल्कुल मेरे सामने आप देख सकते हैं, ये उन्हीं का घर है कन्हैया लाल राणा का, जो राम।